हेलो एवरीवन, आज हम बात कर रहे हैं Demography ऑफ इंडिया की और इसको इसके साथ कंपेयर करेंगे हम डेमोग्राफी ऑफ UP. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रहा है, खासतौर पे UPPCS के एस्पायरेंट्स के लिए, उन अभ्यर्थियों के लिए जो UPPCS का एग्जाम देने जा रहे हैं। तो इसका एक एक पॉइंट बहुत गौर से देखना। और अगर जहाँ तक ट्रांसलेशन का सवाल है, हिंदी से English, English से हिंदी में किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली, क्योंकि वो मैं ए टू जेड सारे वर्ड का मीनिंग आपको बता के चलूँगा गारंटेड। तो लास्ट तक वीडियो देखना मत भूलना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। चार पांच सवाल इसमें UPPCS से में एक्सपेक्टेड हैं इससे, और साथ ही साथ IAS या दूसरे PCS एग्जाम में भी ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, और B category C category exam में भी ये बहुत ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं Demography से। तो चलिए चलते हैं। पहला हमारा टॉपिक है फर्स्ट सेंसस। फर्स्ट सेंसस हमारा हुआ था अठारह सौ इक्यासी में, जिसे लॉर्ड रिपन ने कराया था। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है दोनों पॉइंट, फर्स्ट सेंसस कब हुआ था, किसने कराया था, इस पर भी सवाल आते हैं। अगर हम सेंसस 2011 की बात करें तो इंडिया हमारा वन अरब इक्कीस करोड़ की पॉपुलेशन के साथ दूसरे नंबर पर था दुनिया में। पहले नंबर पर चाइना था, और UP हमारा लगभग 20 करोड़ की पॉपुलेशन के साथ नंबर वन स्टेट था, जो कि लगभग टोटल इंडिया की पॉपुलेशन का 16.51% था। तो अगर हम UP को मानें कि ये एक थोड़ी देर के लिए कंट्री है, तो कंट्री जो ये हमारा लगभग चौथी सॉरी पांचवी पोजीशन पे पहुंच जाता है। नंबर वन पे है चाइना वर्ल्ड में पॉपुलेशन पे, दूसरे पे इंडिया, तीसरे पे यूएसए, चौथे पे इंडोनेशिया और पांचवें पे UP, छठे पे हो जाएगा ब्राज़ील। तो इस ढंग से कई बार सवाल आता है को मिला करके कौन arrange the following in the ascending और डिसेंडिंग ऑर्डर। चलिए अगला सवाल हम देखते हैं। ये हमारा है सेक्स रेशियो से रिलेटेड। तो हम यहाँ पे देखेंगे कि सेक्स रेशियो हमारे इंडिया में कितना है और दूसरे स्टेट में कितना है, तो उसी पे आधारित हमारा सवाल है। तो यहाँ पे हम देखिए सेक्स रेशियो को हिंदी में कहते हैं लिंग अनुपात, और ये 2011 की सेंसस के अगर हिसाब से हम बात करें तो इंडिया 943 के लिंगानुपात पे था। लिंगानुपात एक बार समझ लीजिए आप, लिंगानुपात से हमारा मतलब होता है किसी भी देश में फीमेल की तादाद कितनी है 1000 पुरुषों के मुकाबले। तो 943 काफ़ी बुरी पोजीशन है, क्योंकि पुरुषों और स्त्रियों का लगभग बराबर के रेशियो में रहना ज़रूरी होता है किसी भी सभ्य समाज में। तो जैसे जैसे ये इम्प्रूव करेगा हम डेवलप हो जाएंगे। आ, तो हम बात करें लोवेस्ट स्टेट में जो रहा है वो 879 रहा है हरियाणा में ये सेक्स रेशियो, और यूनियन टेरिटरीज में रहा है 618 दमन एंड दीव में। हाईएस्ट स्टेट में अगर हम बात करें तो केरला नंबर वन पर रहा है 1084 के साथ, दिल्ली रहा है 868 के साथ टॉप पे, और अपने UP की अगर हम बात करें तो 912 के साथ ये रहा है, जो कि बहुत अच्छी पोजीशन नहीं है, लगभग बुरी पोजीशन है ये, काफ़ी हद तक वर्स्ट स्टेट्स में से एक है। चाइल्ड सेक्स रेशियो की हम बात कर लेते हैं तो छः जीरो से छः साल तक के बच्चों की अगर हम बात करते हैं तो उसको हम चाइल्ड सेक्स रेशियो कहते हैं। तो 2011 के हिसाब से इंडिया 919 पे था, यानी कि 919 फीमेल बच्चे यहाँ थी हमारे हर 1000 मेल बच्चों के सात। तो UP नौ सौ सात दो के साथ था और काफ़ी बुरी पोजीशन है ये। हाईएस्ट रहा है मेघालय 970 बच्चों के साथ और छत्तीसगढ़ रहा है 969 के साथ दूसरे नंबर पे, केरला रहा है तीसरे नंबर पे 964 के साथ। लोवेस्ट फिर से रहा है हरियाणा, तो हरियाणा की पोजीशन यहाँ पे भी काफ़ी हद तक ख़राब है। अब हम अगले पॉइंट पे चलते हैं। अगला हमारा पॉइंट है डिस्ट्रिक्ट विद हाईएस्ट पॉपुलेशन। तो इलाहाबाद नंबर वन पे रहा है ये, यहाँ पे sixty nine fifty nine lakh की आबादी के साथ इलाहाबाद पहले नंबर पे रहा है डिस्ट्रिक्ट। दूसरे नंबर पे आया मुरादाबाद और तीसरे नंबर पे सॉरी लोवेस्ट पॉपुलेशन में जो रहा है वो हमारा महोबा डिस्ट्रिक्ट रहा है। अगर हम एरिया की बात करें तो लखीमपुर खीरी नंबर वन पे रहा है एरिया वाइज UP में। Just a moment, Lakhimpur Kheri area में नंबर वन का डिस्ट्रिक्ट था और एरिया में अगर हम छोटे डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वो था हमारा संत रविदास नगर, जिसे हम कहते हैं भदोई। तो भदोई हमारा एरिया में सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट रहा है। अब हम बात करते हैं लिटरेसी रेट की, जिसे हम साक्षरता दर कहते हैं। तो इंडिया में रहा है सेवेंटी फोर, चौहत्तर लोग हमारे साक्षर हैं आउट ऑफ हंड्रेड दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार। मेल रहा है यहाँ पे एट्टी टू परसेंट, फीमेल रहा है सिक्सटी फाइव परसेंट। UP में ये रेशियो काफ़ी बुरी पोजीशन में है, हमारा सतहत्तर रहे हैं मेल साक्षर और fifty seven point two female साक्षर रही हैं हमारी, और एवरेज हमारा सिक्सटी सेवन पॉइंट सेवन रहा है। तो काफ़ी हद तक ये परेशान करने वाला फैक्ट है। हाईएस्ट रहा केरला में 94 परसेंट लोग यहाँ साक्षर रहे हैं, लोवेस्ट रहा है बिहार इकसठ परसेंट के साथ। तो अब हम लिटरेसी रेट इन UP में देख लेते हैं। District with highest literacy rate हमारा रहा इलाहाबाद 80 परसेंट पे, और श्रावस्ती बहुत बुरी पोजीशन में रहा है, छियालीस परसेंट लोग ही यहाँ पे साक्षर रहे हैं। LiFE Expectancy, तो ये जिसे हम कहते हैं हिंदी में जीवन प्रत्याशा, हम लिख नहीं पाए हैं क्योंकि टाइपिंग में हमें हिंदी में थोड़ी दिक्कत होती है, लिखने में कोई दिक्कत नहीं, लेकिन टाइपिंग के इशू की वजह से हम हर वर्ड मीनिंग को हिंदी में नहीं लिख पाए हैं हर वर्ड को। लेकिन हम गारंटी देते हैं कि आपको कोई भी ए टू जेड सारे वर्ड की हिंदी इंग्लिश हम दोनों बताएंगे, इस वीडियो में नहीं, जितने भी वीडियो हमारे एक्स वाई जेड होंगे आपको टर्मोलॉजी को लेकर के कोई भी दिक्कत कहीं से कहीं तक नहीं होगी, चाहे वो साइंस हो, बायोलॉजी हो, फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, एक्स वाई जेड कोई भी सब्जेक्ट जो हमारे यूट्यूब चैनल पर होगा वो आपको हंड्रेड परसेंट सेटिस्फेक्शन देगा। आपको कोई डिक्शनरी नहीं उठानी है, कोई इंटरनेट नहीं देखना पड़ेगा, गारंटेड। तो चलिए LiFE Expectancy या जीवन प्रत्याशा या एवरेज लाइफ आप कह सकते हो। तो किसी भी डेवलपिंग कंट्रीज़ में, डेवलपिंग कंट्री में या अंडर डेवलप कंट्री में ये काफ़ी कम होती है डेवलप्ड कंट्री के मुकाबले। यानी कि हम हिंदी में कहें तो विकासशील या अविकसित या अल्पविकसित राष्ट्रों में ये कम होती है, और जैसे जैसे राष्ट्र विकसित होता जाता है तो ये बढ़ती चली जाती है। अगर हम बहुत विकसित राष्ट्र की बात करें जैसे नॉर्वे, स्वीडन वगैरह वगैरह, तो वो 80 से ऊपर जाते हैं, 85, 86 तक उनकी एवरेज लाइफ होती है। अमेरिका वगैरह में भी 80 के ऊपर चली जाती है। लेकिन डेवलपिंग कंट्रीज़ में जनरली ये साठ से सत्तर के बीच में आज की डेट में देखने को मिलती है। कुछ अफ्रीकन कंट्रीज़ में ये और भी बुरी पोजीशन में है, पचास तक भी पहुँच जाती है।
तो ये एक इकोनॉमिक इंडिकेटर है किसी भी कंट्री की इकोनॉमी को बताने के लिए ये कि कौन कंट्री किस पोजीशन में चल रहा है। तो बात करते हैं इंडिया की 2011 के सेंसस के हिसाब से हम 67.9 इयर्स की एवरेज एज रखते हैं। UP हमारी और भी वर्स पोजीशन में है, नेशनल एवरेज के मुकाबले हम 63.8 पे ही हैं, यानी कि और भी कम हैं, पिछड़े हुए हैं हम। हाईएस्ट ये रहा है सिक्स सेवेंटी फोर पॉइंट नाइन, लगभग 75। केरला फिर से एक नंबर वन पे। अगर हम किसी डेवलप कंट्री के साथ जैसे यूएसए और किसी के साथ कंपेयर करें तो यूएसए को अगर हम देखते हैं तो ये लगभग 80 साल की एवरेज एज यहाँ पे है, 79 दिख रहा है। चाइना हमसे थोड़ा सा बेहतर है, लेकिन अमेरिका के मुकाबले वो भी हालत ख़राब में ख़राब हालत में है, 76 है लगभग उसकी एवरेज एज। पाकिस्तान हमसे बुरी पोजीशन में है, 66.38 की एवरेज एज वहाँ पे है। अगर हम बात करें 2015 के डेटा के हिसाब से तो इंडिया स्लाइटली बेहतर परफॉर्म कर रहा है, थोड़ा सा 68.35 ईयर्स की यहाँ पे एवरेज एज हो गई है, जो कि अभी हम मान रहे हैं, कुछ लोग ऐसा मान रहे हैं कि एवरेज एज थोड़ी बढ़ गई है, और ऑब्वियसली बढ़ ही रही होगी क्योंकि टाइम के हिसाब से हम तरक्की कर रहे हैं तो बढ़ेगी, लेकिन यहाँ पे 68.35 हो गई है 2015 के हिसाब से, ऐसा हम मान सकते हैं। लेकिन जब भी एग्जाम में डेटा पूछा जाएगा वो रेफरेंस से पूछा जाता है कि 2011 की जनगणना के अनुसार कितना है या फिर वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट 2016 के हिसाब से हमारी एवरेज एक्सपेक्टेंसी कितनी है, LiFE Expectancy कितनी है। तो अगर कोई रिपोर्ट ऐसी आती है डब्ल्यू एच ओ की या यू एन ओ की, तो आप उसको थोड़ा गौर से देख लेना, उस पर भी सवाल इस ढंग का पूछा जा सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल होता है ये, अक्सर आता है। अगले टॉपिक पे हम चलते हैं। अगला टॉपिक हमारा अर्बनाइजेशन, इसे हम कहते हैं शहरीकरण या नगरीकरण हिंदी में। तो इंडिया की जो शहरीकरण का रेट है वो बहुत बुरा है, 31.16% लोग ही शहरों में रहते हैं, लगभग 69% लोग हमारे गांव में रहते हैं। वो क्या करते हैं, वो जाहिर सी बात है कि एग्रीकल्चर रिलेटेड एक्टिविटीज़ में वो अपना रोज़गार ढूंढते हैं। इसके बारे में हम थोड़ा सा बाद में डिटेल में बात करेंगे वीडियो के अंत में कि आखिर ऐसा क्यों होता है। फिलहाल चूँकि हम अर्बनाइजेशन की सिर्फ बात कर रहे हैं तो हम कह रहे हैं कि अर्बनाइजेशन एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो बताता है कि हमारी इकोनॉमी किस पोजीशन में है। तो हमारी इकोनॉमी चूँकि सिर्फ 31% का ही अर्बनाइजेशन रखती है, इसका मतलब हम बुरी पोजीशन में हैं। जैसे जैसे हम तरक्की करेंगे, हम डेवलप होंगे, तो ये 85, 86, 90% तक भी चला जाएगा, या इवन हो सकता है 100% तक भी कुछ छोटे कंट्रीज़ में ये चला जाए। तो चलिए अपने कुछ स्टेट्स को देखते हैं कि गोवा हमारा 62% के साथ अर्बनाइजेशन के रेट के पे वो सबसे अच्छी पोजीशन में है। उसके बाद हिमाचल प्रदेश सबसे बुरी पोजीशन में है, 10% का ही सिर्फ वहाँ अर्बनाइजेशन रेट है, लेकिन उसके पीछे उसके जोग्राफिकल रीजन है, वहाँ पहाड़ी एरिया है तो इंडस्ट्री लगाना बहुत मुश्किल है, तो हिमाचल एक एक्सेप्शन कह सकते हो यहाँ पे। UP में ये बहुत अच्छी हालत नहीं है, सिर्फ 22% लगभग हमारे लोग ही शहरों में रहते हैं, यानी कि ज़्यादातर लोग हमारे कृषि आधारित उद्योगों पर डिपेंड करते हैं या कृषि पर डिपेंड करते हैं, जो कि वहाँ पे एक छुपी बेरोजगारी को का इंडिकेटर है। तो UP में काफ़ी हालत ख़राब है।
आप दूसरे स्टेट्स को कंपेयर कर लीजिए, गोवा नंबर वन पे है, तमिलनाडु दूसरे नंबर पे अर्बनाइजेशन में, केरला तीसरे नंबर पे, महाराष्ट्र चौथे नंबर पे आ जाता है। तो कई बार स्टेट का कंपैरिजन भी करा देता है UPPCS या UP sorry UPSC, IAS या PCS में ऐसा कंपैरिजन अक्सर आता है, तो इसलिए मैंने ये कंपेयर करके दिखा दिया आपको। अगर हम highest densely sorry highest populated city की बात करें, दुनिया भर में सबसे ज़्यादा जो पॉपुलेटेड सिटी इस वक्त कहा जा रहा है वो टोक्यो, ये लेटेस्ट डेटा की बात कर रहा हूँ। दूसरा नंबर जकार्ता और तीसरे दिन पे नंबर पे हमारा दिल्ली कहा जा रहा है। तो ये कंपैरिजन कई बार आ जाता है या कई बार हाईएस्ट पॉपुलेटेड सिटी की बात कर लेता है, सवाल आ सकता है, तो इसको आप नोट डाउन कर लेना, अच्छे से देख लेना। टोटल डिस्ट्रिक्ट इन UP की हम बात करें तो पिछहत्तर डिस्ट्रिक्ट अभी हमारे पास हैं टोटल UP में, और UP जो है वो सबसे ज़्यादा लोकसभा में मेंबर भेजता है अस्सी और सबसे ज़्यादा राज्यसभा में भी भेजता है इकतीस मेंबर हम राज्यसभा में भेजते हैं। आगे हम चलते हैं, मोस्ट अर्बनाइज डिस्ट्रिक्ट हमारा है गाज़ियाबाद, यहाँ पे लगभग तीन हज़ार नौ सौ लोग पर स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में रहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट या शिशु मृत्यु दर की। शिशु मृत्यु दर की अगर हम बात करें तो नीति आयोग के जो डेटा है उसके हिसाब से 2015 में इंडिया 28 के शिशु मृत्यु दर पे था। तो ये काफ़ी बुरी पोजीशन है क्योंकि सिंगल डिजिट में आना ज़रूरी है, डेवलप्ड कंट्री में सिंगल डिजिट में होता है। इसका कहना मतलब सीधा सा ये है कि हमारे 28 बच्चे मर जाते हैं अगर हमारे आज 1000 बच्चे इस एज ग्रुप में हैं, ज़ीरो से फाइव ईयर्स के एज ग्रुप में अगर हमारे पास 1000 बच्चे हैं तो उसमें से 28 बच्चे हमारे हर साल मर जाते हैं। तो ये बहुत बुरी पोजीशन है। इससे ये फैक्ट एक आप नोट कर लीजिए, आ जाता है लोगों के दिमाग में, पेरेंट्स के दिमाग में कि हमारे बच्चे जितने हैं उतने जीवित नहीं रहेंगे, तो अल्टीमेटली वो अपने बच्चों की तादाद बढ़ा देते हैं, जो जनसंख्या वृद्धि में एक बहुत महत्वपूर्ण कारण बनता है बच्चों की असुरक्षा। जितने सुरक्षित हमारे बच्चे होंगे उतने ही बच्चे कम होंगे हमारे, उतने ही छोटे परिवार हो जाएंगे। तो ये डेवलपिंग कंट्री में एक फैक्टर ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है हमारी जनसंख्या बढ़ाने में कि हमारे बच्चे सुरक्षित नहीं हैं। आ, हम बात कर लें केरला की तो यहाँ बेस्ट परफॉर्मर है केरला, सिर्फ नौ का वहाँ रेट है ये। और UP की बात करें तो UP में काफ़ी बुरी पोजीशन है, लगभग चवालीस बच्चे हमारे हर एक हज़ार बच्चों में से मर जाते हैं हर साल। अगला हमारा पॉइंट है पॉपुलेशन डेंसिटी या जनसंख्या घनत्व। फिर से देखिए, हमने जनसंख्या को तो हिंदी में लिख दिया लेकिन हम डेंसिटी को नहीं लिख पाए क्योंकि हम टाइपिंग नहीं कर पाए। तो हमारा इंडिया जो है तीन सौ बयासी के पॉपुलेशन डेंसिटी दिखाता है एवरेज 2011 के हिसाब से। हाईएस्ट रहा है ये बिहार में 1106। इससे पहले सेंसस के हिसाब से 2001 के हिसाब से वेस्ट बंगाल नंबर वन पे था, लेकिन अब बिहार उससे आगे निकल गया है। UP आठ सौ उनतीस के साथ है। अरुणाचल प्रदेश सबसे कम पॉपुलेट डेंसली पॉपुलेटेड है, वहाँ पे डेंसिटी बहुत कम है, सत्रह व्यक्ति ही वहाँ पे एक स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में रहते हैं। गाजियाबाद डिस्ट्रिक्ट हमारा हाईएस्ट कहना चाहिए डेंसिटी रखता है, पॉपुलेशन डेंसिटी थ्री नाइन सेवन वन, तीन हज़ार नौ सौ इकहत्तर लोग वहाँ पे रहते हैं हर एक किलोमीटर के एरिया में।
अगला हमारा है टॉपिक SC पॉपुलेशन। तो शेड्यूल्ड कास्ट की जो पॉपुलेशन है, अनुसूचित जनजाति जिसे हम हिंदी में कहते हैं, वो यहाँ पे बीस पॉइंट सिक्स नाइन परसेंट है। टोटल पॉपुलेशन का हमारे पास बीस point six nine percent S C है और एस टी बहुत ही कम है हमारे यहाँ। एस टी हमारी जनजातियों आती हैं, इसमें जनजातियों में हमारे यहाँ थारू भील वगैरह जो जनजातियाँ हैं वो बहुत कम क्वांटिटी उनकी है, नंबर बहुत कम है सॉरी, और ये zero point five seven percent ही UP में है। MP में सबसे ज़्यादा रहते हैं एस टीज़। तो MP को आप नोट कर लेना, कई बार ये सवाल आता है कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा SC रहते हैं, कहाँ पे सबसे ज़्यादा एस टी रहते हैं। अब हम बात कर लेते हैं डिफरेंट इंडिकेटर्स की जो हमारे तमाम अर्थव्यवस्था में योगदान देंगे। वो तीन तरह के हमारे सेक्टर होते हैं। अर्थव्यवस्था हमारी तीन सेक्टर में बटी होती है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शियरी। Primary sector को हम कृषि क्षेत्र भी कहते हैं, जिसमें कृषि या उससे रिलेटेड जैसे कि वन आधारित उद्योग या साथ ही साथ मछली पालन भी उसमें शामिल किया जाता है। इसको हम प्राथमिक क्षेत्र या Primary sector कहते हैं। सेकेंडरी क्षेत्र हम उसको कहते हैं जिसमें बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं, और tertiary Sector में हम सेवा क्षेत्र को शामिल करते हैं। तो किसी भी कंट्री में ये किस ढंग से चलता है हम उसी को थोड़ा सा देखेंगे, थोड़ा सा पॉइंट नोट करके चलना, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है और आपको बार बार परेशान करेगा और ये फैक्ट जल्दी से मिलते भी नहीं हैं आसानी से। तो contribution of different sectors in GDP. India में जो हमारा Primary sector है, लेटेस्ट डेटा है ये 2016-17 के हिसाब से, जो हमारा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस और एग्रीकल्चर मिनिस्टर की मिनिस्ट्री की वेबसाइट कंफर्म कर रही है। तो इंडिया यहाँ पे Primary sector में हमारा योगदान दे रहा है सत्रह परसेंट का GDP में, Secondary Sector दे रहा है उनतीस परसेंट का और tertiary Sector दे रहा है चौवन परसेंट का योगदान। और जैसे जैसे हम डेवलप होंगे तो ये Primary sector हमारा घट करके एक परसेंट या उससे कम की तरफ चला जाएगा। जैसे अमेरिका में सिर्फ एक परसेंट लगभग ये Primary sector योगदान देता है। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि हमारे लोगों को हटा करके हम वहाँ पे मैकेनाइज कर देंगे, उसको मशीनों का इस्तेमाल करने लगेंगे एग्रीकल्चर में, तो ये जो है ग्रोथ रेट सॉरी इसका कंट्रीब्यूशन जो है इस तरफ से घटेगा, लेकिन दूसरे सेक्टर में बढ़ना शुरू हो जाएगा। खासतौर पर tertiary Sector जो तृतीय क्षेत्र या सेवा क्षेत्र है वो हमारा अस्सी पचासी परसेंट तक जाएगा और ये कृषि वाला नेग्लिजिबल हो जाएगा जैसे जैसे हम डेवलप होंगे। तो अपने आप को कंपेयर कर लीजिए आप यूएसए के साथ। यूएसए में Primary sector योगदान देता है एक पॉइंट एक परसेंट, वहाँ पे तीस करोड़ की पॉपुलेशन का सिर्फ एक पॉइंट एक सॉरी तीस करोड़ की पॉपुलेशन का सिर्फ दो परसेंट वहाँ पे लगा हुआ है, यानी कि सिर्फ साठ लाख लोग वहाँ पे खेती करते हैं और एक परसेंट का योगदान अर्थव्यवस्था में देते हैं। Secondary Sector वहाँ पे उन्नीस परसेंट का योगदान देता है और tertiary Sector लगभग अस्सी परसेंट का योगदान देता है। चाइना की बात कर लें तो Primary sector दस परसेंट का योगदान देता है एग्रीकल्चर सेक्टर वहाँ पे अर्थव्यवस्था में, Secondary Sector चवालीस परसेंट का योगदान देता है और tertiary Sector छियालीस परसेंट का योगदान देता है। तो tertiary Sector यानी कि तृतीय क्षेत्र में हम चाइना से काफ़ी आगे हैं, लेकिन अभी तक काफ़ी काम करना बाकी है। तो ये थे हमारे अर्थव्यवस्था के तीन सेक्टर जो कि बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और इकोनॉमी में ये बहुत बड़ा योगदान देते हैं। तो क्या है ये तीनों सेक्टर हमने आपको बता दिया हिंदी English में। और उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आएगा। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है और हिंदी English को हमने ख़ास तौर पे ध्यान रखते हुए हर एक टर्म को आपको एक्सप्लेन किया है। तो होपफुली यह वीडियो आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, ताकि दूसरे दोस्तों को भी इससे फ़ायदा हो। Thank you, keep watching, keep learning, see you in next video.